Hello all, welcome back to KNOWLEDGE SOUP UPSC। तो हम यहाँ डिस्कस कर रहे हैं Indian Polity और लास्ट क्लास में हमने हिस्टोरिकल बैकग्राउंड को पूरा कंप्लीट कर लिया था। मैं हूँ आयुष और आज हम आपको आगे की कहानी बताएंगे जहाँ पे मेकिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन को हम लोग स्टार्ट करेंगे और इसको देखेंगे कि इसमें कौन-कौन सारी चीज़ें थी और कैसे-कैसे हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बिल्ड हुआ। Alright, so before wasting any time let's get straight into our video. तो मेकिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन होता है क्या, जो मैंने आपको फर्स्ट क्लास में बताया था, श्री एम एन रॉय थे, तो वो कौन थे ये आप फर्स्ट लेक्चर को जाके आप देखिए, उसमें आपको पता चल जाएगा। तो 1934 में उन्होंने प्रपोज किया था कि हमारी एक अपनी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली होनी चाहिए। इस बेसिस पे 1935 को आईएनसी ने, इंडियन नेशनल कांग्रेस ने एक ऑफिशियल डिमांड रखी कि हमें हमारी एक कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनानी है to frame the constitution of India. तो 1938 में जवाहरलाल नेहरू ने डिक्लेयर किया कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो होगी हमारी वो कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन बनाएगी फ्री इंडिया की। ऑलराइट, then क्या होता है इसके बाद कि इस डिमांड को फाइनली एक्सेप्ट कर लिया जाता है ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा और इसी को हम लोग ऑगस्ट ऑफर के नाम से जानते हैं। 1940 में हुआ था ऑगस्ट ऑफर। तो उसमें ये डिमांड मान ली जाती है और उसके बाद जो है हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाई जाती है। फाइनली जो कैबिनेट मिशन प्लान होता है वो आता है और कैबिनेट मिशन प्लान आता है और उसके बाद हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बना दी जाती है 1946 में। 1946 में हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बन जाती है नवंबर में। एंड इसके बाद इसका, इसके ज़्यादा डिटेल्स में हम लोग नहीं जाएंगे, बस आप इतना जान लो कि जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनती है उसकी स्ट्रेंथ टोटल थी 389। ऑल राइट, देन इसके बाद जो प्रोविजंस थे वो कुछ इस प्रकार से थे कि जो सीट्स अलोकेट होंगी तो उनको कम्युनिटीज़ के अकॉर्डिंग, उनके पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग डिवाइड कर दिया गया, जिसमें कि तीन मेजर थे जो मुस्लिम्स, सिख्स और जनरल। तो जो भी इलेक्ट होके आएंगे, जो जिस कम्युनिटी के हैं वो उसी कम्युनिटी के पीपल उनको इलेक्ट करेंगे और भेजेंगे। और ये जो था इलेक्शन, ये बाय द पीपल नहीं होगा उस वक्त पे, मतलब एक कह सकते हैं कि वो ऐसा नहीं था कि उसके लिए सारे सिटीजन्स को ये अधिकार दिया गया कि वो वोट करके अपना रिप्रेजेंटेटिव चुनेंगे, रादर डायरेक्ट इलेक्शन किया गया जिसमें सिंगल ट्रांसफरेबल वोट का यूज़ किया गया और उससे कुछ लोग चुन के आए। और प्रिंसली स्टेट में क्या किया गया कि वहाँ पे जो राजा थे उनको ये पावर दे दी गई कि आप जो हैं अपने रिप्रेजेंटेटिव को खुद से चुनकर भेज दें। इसलिए कहा गया कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो थी हमारी वो पार्टली इलेक्टेड थी और पार्टली नॉमिनेटेड थी। All right, then first meeting जो है हुई इस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की वो दिसंबर नाइन्थ 1946 को हुई और मुस्लिम लीग ने इसे बॉयकॉट कर दिया। वो डिमांड कर रहे थे एक अदर नेशन जो मुस्लिम डोमिनेटेड नेशन बनानी थी उनको, पाकिस्तान बनाना था, उसके लिए वो डिमांड कर रहे थे और इसलिए उन्होंने इसको बाइकॉट कर दिया। राइट, then जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनी उसमें डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, यहाँ आप उनके फ़ोटो को देख सकते हैं, ये हैं श्री डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। तो इनको टेम्पररी प्रेसिडेंट बनाया गया क्योंकि ये सबसे ओल्डेस्ट मेंबर थे उस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के और अकॉर्डिंग टू फ्रेंच प्रैक्टिस इनको प्रेसिडेंट बनाया गया। लेटर इनके बाद जो है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को प्रेसिडेंट बना दिया गया असेंबली का, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का। और जो वाइस प्रेसिडेंट बनाए गए वो बनाए गए एच सी मुखर्जी और V T Krishnamachari. All right, इन दोनों पर्सनालिटीज़ की फ़ोटो आप यहाँ से देख सकते हैं, मैंने आपके रेफरेंस के लिए यहाँ पे लगा रखा है। All right, then objective resolution जो था हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का उसको पास किया गया दिसंबर थर्टीन्थ 1946 में। दिसंबर थर्टीन 1946 में ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन जो है वो पास किया गया और इसको अडॉप्ट किया गया जनवरी ट्वेंटी सेकेंड 1947 को। तो ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन क्या होता है? एक बेसिक आइडिया और बेसिक प्रिंसिपल्स का जो कुछ कह सकते हैं कि एक नॉर्मल सा जो डॉक्यूमेंट है जिसमें कि हमारी कॉन्स्टिट्यूशन कैसी होगी उसको लिखा गया, उसके क्या-क्या प्रिंसिपल्स होंगे, क्या-क्या आइडियाज़ होंगे उसको लिखा गया, उसी को ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन कहते हैं। ऑल राइट, then यही बाद में बेसिस बना किसका, जो हमारे पास आज प्रियम्बल है कॉन्स्टिट्यूशन में, जो हमारा प्रियम्बल है उसका बेसिस यही ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन बना। तो जो हमारे पास इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट आई थी 1947 की और जो माउंटबेटन प्लान आया था उसके बाद पार्टीशन का, तो उससे कुछ चेंजेस आई थी। तो वो चेंजेस क्या थी जो कि लाई गई थी, वो चेंजेस थी कि असेंबली को फुल सॉवरेन बना दिया गया। असेंबली फुल्ली सॉवरेन बॉडी बना दी गई और इनको ये पावर दे दी गई कि आप कोई सा भी चाहें तो अपने लिए कॉन्स्टिट्यूशन बना सकते हैं जैसा आपको मन है। इसमें ब्रिटिश पार्लियामेंट की कोई रोल नहीं होगी, वो लोग बीच में आपको इंटरफेयर नहीं करेंगे। सेकंड क्या हुआ, सेकंड असेंबली को फर्स्ट पार्लियामेंट बना दिया गया फ्री इंडिया का। Assembly became the first parliament of free India. और जो उसके बाद क्या हुआ, इसमें जो असेंबली उस समय बनाई गई तो हमें कॉन्स्टिट्यूशन भी बनाना था और साथ ही साथ हमें ऑर्डिनरी लॉज भी बनाने थे। तो जो कॉन्स्टिट्यूएंट बॉडी थी वो जब बैठती थी काम करने को, तो उस समय उस समय जो उसके अंदर वहाँ पे चेयर करते थे, चेयरपर्सन होते थे, वो होते थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और जब भी लेजिस्लेटिव बॉडी की तरह जब वो वर्क करती थी तो वो होते थे जीवी मावलंकार। ऑल राइट, तो यहाँ पे मैंने दोनों की तस्वीरें लगा रखी हैं, doctor Rajendra Prasad and Shri G V Mavalankar. Okay, so आप मुझे कमेंट में ये बताइएगा कि कॉन्स्टिट्यूएंट बॉडी और लेजिस्लेटिव बॉडी में डिफरेंस क्या होता है। मैं आपको इस सेशन के लास्ट में इसका आंसर दे दूंगा, लेकिन आप लोग कमेंट ज़रूर करिएगा। थर्ड पॉइंट क्या था, जो थर्ड चेंज था कि मुस्लिम लीग ने विड्रॉ कर लिया था और इसके कारण से जो सीटें मैंने बताई थी शुरू में कि 389 थी, वो घट के 299 हो गई थी, ऑलमोस्ट 299 हो गई थी। ऑल राइट, then इसके बाद क्या होता है कि जो अलग से जो भी काम किए जाते हैं कुछ अदर वर्क्स, वो मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ जो असेंबली ने किए। तो असेंबली ने क्या किया कि इंडिया का मेंबरशिप कॉमनवेल्थ में ये ले लिया गया मई 1949 को। तो बहुत सारी कंट्रीज़ थी जिनको कॉमनवेल्थ का मेंबर बनाया गया था, लेकिन इसका ये मतलब नहीं था कि हमारी सॉवरेनिटी कहीं से भी जो है जाने वाली थी और ब्रिटिशर्स कोई भी रूल इम्पोज कर सकते थे, ऐसा कुछ भी नहीं था। बस वो मेंबरशिप थी जो हमने रेटिफाई किया था इन मई 1949। फिर हमारे नेशनल फ्लैग को अडॉप्ट किया गया, national anthem and national song को अडॉप्ट किया गया। ऑल राइट, और हमारे देश के पहले प्रेसिडेंट बनाए गए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। ऑल राइट, उसके बाद क्या होता है कि जो सारे वर्क किए जाते हैं और हमारा कॉन्स्टिट्यूशन पूरी तरीके से बन के तैयार होता है। तो हमारे पूरे कॉन्स्टिट्यूशन को बन के तैयार होने में टोटल 11 सेशंस लगी और इन ईयर्स अगर हम इनको देखें डेज़ में तो 2 साल 11 महीने और 18 दिन लगे हमारे पूरे कॉन्स्टिट्यूशन को फ्रेम होने में। अब यहाँ तक तो ठीक है, फिर हम कुछ Important Committees देखेंगे जो कि एग्ज़ाम पर्पज़ के लिए बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट है और एग्ज़ाम में पूछी जाती हैं। और वो कमिटीज़ कौन-कौन सी हैं? वो कमिटीज़ हैं पावर कमेटी और यूनियन कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी। जो किनके अंदर में आता है? वो आता था पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के अंडर में। पंडित जवाहरलाल नेहरू जी को इसका चेयरपर्सन बनाया गया था। ऑलराइट, देन सेकंड है प्रोविंशियल एंड कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी, इसके चेयरपर्सन थे Sardar Vallabh Bhai Patel. Alright, then drafting committee के चेयरपर्सन कौन थे? Doctor B R Ambedkar ji. ये क्वेश्चन बहुत बारी एग्जाम में आ चुका है। और नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं आगे, advisory committee on fundamental rights, minorities and tribal and excluded areas, इनका, इसका चेयरपर्सन किनको बनाया गया था? सरदार पटेल जी को ही बनाया गया था। नेक्स्ट है रूल्स ऑफ प्रोसीजर कमेटी, इसका चेयरपर्सन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को बनाया गया था। ऑलराइट, नेक्स्ट स्टेट्स कमेटी, इसके चेयरपर्सन थे पंडित जवाहरलाल नेहरू जी। एंड ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, steering committee, steering committee, steering committee के चेयरपर्सन बनाए गए थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ऑलराइट, तो हमारे मेकिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के कुछ और Important facts हैं जो एग्जाम रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसको अभी हम लोग आगे देख रहे हैं इस स्लाइड में। तो जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन पूरी तरीके से बन गया तो इसको अडॉप्ट किया जाता है ऑन नवंबर 26 1949 एंड हम लोग रिपब्लिक हो जाते हैं 26 जनवरी 1950 को। ऑलराइट, रिपब्लिक का मतलब क्या होता है ये आप कमेंट में बताइएगा। रिपब्लिक हम लोग सब जानते हैं कि हम लोग रिपब्लिक हैं, लेकिन इसका मतलब क्या होता है ये आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ऑलराइट, देन इसके बाद Important facts में आता है कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जो उस वक्त में बनाई गई तो उसमें एक प्रिएम्बल, 395 आर्टिकल्स एंड 8 शेड्यूल्स थे। ऑलराइट, इनिशियली, इनिशियली एक प्रिएम्बल, 395 आर्टिकल्स एंड 8 शेड्यूल्स थे। अभी क्या इसका नंबर है ये आप कमेंट में बताइएगा, ये बहुत इंटरेस्टिंग है। अभी हमारे पास कितने आर्टिकल्स हैं और कितने शेड्यूल्स हैं ये आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Next, father of Indian constitution कहा जाता है डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी को, और उनको मॉडर्न मनु भी कहा जाता है। उनका, उनको एक मॉडर्न मनु की भी उपाधि दी गई है। ठीक है, जिस समय कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की जो सिंबल या सील थी वो एलिफेंट को बनाया गया। हाथी था symbol of constituent assembly. Alright, constituent assembly के कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइज़र और लीगल एडवाइज़र बनाए गए थे sir B N Rao. Alright, जो कॉन्स्टिट्यूशन बना, ऑलराइट, जो कॉन्स्टिट्यूशन बना उसको इंग्लिश में जो लिखा गया तो उसके कैलीग्राफर कौन थे? तो ये अगर क्वेश्चन आपको आता है तो इसका आंसर है प्रेम बिहारी नारायण रायजादा, जो इंग्लिश कैलीग्राफर थे। और हिंदी कैलीग्राफर थे, हिंदी कैलीग्राफर थे वसंत कृष्ण वैद्य। ऑलराइट, नेक्स्ट है हमारे पास कि जो प्रोविजनल प्रोविजनल पार्लियामेंट थी हमारी, जो कि कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए सिर्फ इलेक्ट होके आई थी, डिफरेंट कम्युनिटीज़ के मेंबर्स थे, हर कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करने वाले एक मेंबर थे उसमें, तो वो एक प्रोविजनल जो पार्लियामेंट थी वो 17 अप्रैल 1952 को एग्जिस्टेंस में नहीं रही, एग्जिस्टेंस से हट गई, सीज हो गई। ऐसा क्यों? क्योंकि उस समय फिर हमने अपना एक इलेक्शन कराया, जो कि इलेक्शन कराया जो हमने लोगों को ये ताकत दी, उनके हाथों में ये ताकत दी कि आप अपने रिप्रेजेंटेटिव को खुद से वोट देकर चुनकर यहाँ पर लेके आएँ। उसके बाद 1952 में पहली जो डेमोक्रेटिक जो असेंबली बनती है, जो चुन के आते हैं रिप्रेजेंटेटिव्स, उनकी सरकार बनती है। ऑलराइट, सो इस कारण से प्रोविजनल पार्लियामेंट जो पहले बनाई गई थी कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने के लिए, उसको उसका एग्जिस्टेंस ख़त्म हो जाता है अप्रैल 17 1952 को। नेक्स्ट हम लोग स्टार्ट करेंगे सैलिएंट फीचर्स, देखेंगे कि हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन है, हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके कुछ फीचर्स देखेंगे, इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग फीचर्स को हम लोग डिस्कस करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। सो, अगर आपको ये लेक्चर बढ़िया लगा है तो आप प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को और लोगों के साथ, अपने स्टूडेंट फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you very much.